हाय गाइस कैसे हो आप सब? तो आज मैं ये रीडिंग करने जा रही हूँ हमारे एक व्यूअर्स के रिक्वेस्ट में एस और सी इनिशियल वालों के लिए। ऐसे तो कलेक्टिव में ये सभी के लिए है, लेकिन आ, सभी के लिए, लेकिन कलेक्टिव रीडिंग है और किसी के साथ रेजोनेट कर भी सकती है, किसी के साथ नहीं भी। तो जिनके साथ रेजोनेट हो ले लें और जिनके साथ रेजोनेट ना हो वो जाने दें। तो फ़िलहाल अभी सी और एस वालों के लिए मैंने ये कार्ड्स निकाले हैं। तो ऐसा ऐसा नहीं कि सबको, सबके लिए नहीं है, सबके लिए है। तो फ़िलहाल ये एनर्जी आई है कि आपके रिश्ते में कुछ ना कुछ छुपा हुआ है और आप दोनों के ही दिल टूटे हुए हैं। आपके लाइफ में थर्ड पार्टी निश्चित ही थर्ड पार्टी है और थर्ड पार्टी की वजह से आपको बहुत दुख झेलना पड़ा है और आपके रिश्ते पे आपके पार्टनर ने कोई भी काम नहीं किया, कोई भी वर्क नहीं किया, उन्होंने आपको ज़बरदस्त रूप से इग्नोर किया है और आप लोगों में अच्छा खासा कॉन्फ्लिक्ट भी हुआ है थर्ड पार्टी को लेके, झगड़े भी हो सकते हैं हुए हों। और अभी फ़िलहाल आपके पार्टनर स्टक फील कर रहे हैं किसी भी रिश्ते में, मतलब जैसे बंधे हुए फील करना, कहीं पे स्टक हैं कि क्या करूं क्या ना करूं, उनको समझ नहीं आ रही है कि करना क्या है मुझे। तो बहुत इमोशनल होते हुए भी वो आपकी तरफ कदम नहीं बढ़ा पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा मतलब तकलीफ़ में है। कहीं ना कहीं हो सकता है थर्ड पार्टी ने उनको अभी हाल ही में बहुत आ, मतलब रिसेंट उनको एक धोखा मिला है, थर्ड पार्टी ने धोखा दिया है। टेन ऑफ शॉर्ट्स की एनर्जी है, तो शॉर्ट्स की एनर्जी है, तो इसमें है कि थर्ड पार्टी ने ज़बरदस्त धोखे दिए हैं उनको। ज़्यादातर शॉर्ट्स के ही कार्ड्स आए हैं, तो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस और ख़ास करके कैप्रिकॉर्न की एनर्जी है। और इसमें फ़िलहाल तो अभी जो कंडीशन है वो बहुत तकलीफ़ में है, बहुत पेन में है। वो कहीं ना कहीं डिवाइन टाइमिंग का वेट भी कर रहे हैं गाइस, या फिर कहें कि डिवाइन टाइमिंग आने पे आपके रिश्ते में कुछ ना कुछ सुधार निश्चित ही होगा। और डिवाइन टाइमिंग आने पे वो आपके लिए नई शुरुआत और स्टेबल स्टेबिलिटी लेकर के आएंगे। आपके रिश्ते में नई बिगनिंग, नो न्यू बिगनिंग आएगी और आपके रिश्ते में जस्टिस भी आएगा, क्योंकि जस्टिस का कार्ड आया है, वो आपको जस्टिस देना चाहते हैं। ये सारा डिवाइन के का खेल है, डिवाइन की वजह से ये सब हुआ है। और कहीं ना कहीं वो आपकी लाइफ में सन बन के आना चाहते हैं, बॉटम में सन है, वो आपके साथ हैप्पी फैमिली देखते हैं, आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं। अगर आप मान लिया कि मैरिड हो आप लोग, तो वो आपके पास साथ हारमोनियस रियूनियन चाहते हैं, बट उन्होंने कभी आपके रिश्ते में वर्क नहीं किया, इसका उनको बहुत रिग्रेट है, बहुत दुख है उनको और बहुत दुखी हैं, बहुत बहुत अभी वह सैड कंडीशन में है, बहुत कष्ट में है वो।
फ़िलहाल एनर्जी की बहुत तकलीफ़ में है और अपने इमोशंस आपसे छुपा रहे हैं, आपको ऐसा शो कर रहे हैं कि वो आपके नहीं होने से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन ऐसी बात है नहीं, उनको बहुत फ़र्क पड़ता है आपके नहीं होने से। लेकिन वो डिवाइन टाइमिंग आने पे एक नई शुरुआत करेंगे, आपको जस्टिस भी देंगे और आपके साथ नई हैप्पी फैमिली बनाएंगे, क्योंकि ये पेज ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी है जस्ट सन के नीचे, और ये पेज ये दिखाता है कि वो कहीं ना कहीं आपको स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, किसी दूसरे नंबर से, न्यू नंबर से, जो आपको जानकारी नहीं हो। तो फ़िलहाल अभी यही कंडीशंस हैं और एक सही समय आने पे आपके पार्टनर आपके लिए कोई ना कोई डिसीज़न लेंगे, न्यू बिगनिंग। अब मुझे लगता है बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, फिफ्टीन डेज़ के अंदर आपको कुछ ना कुछ अच्छा आपके लिए आने वाला है। Thank you.